महाजेनको द्वारा सालाना 22 million metric ton wash coal की आपूर्ति के लिए महाराष्ट्र राज्य खनन निगम को नियुक्त किया गया है, जिसमें एसईसीएल 7 मिलियन मैट्रिक टन, डब्ल्यूसीएल 10 मिलियन मैट्रिक टन और एमसीएल 5 मिलियन मैट्रिक टन है। 80 प्रतिशत वॉश कोल सप्लाई और 20 प्रतिशत वॉश कोल सप्लाई के लिए दो अलग अलग टेंडर मंगवाए गए हैं और काम आवंटित किया गया है। इसमें हुए भ्रष्टाचार को लेकर आज राष्ट्रवादी कांग्रेस के नेता प्रशांत पवार द्वारा भ्रष्टाचार की शिकायत सीबीआई में की है, जिसके बाद प्रशांत पवार द्वारा बीसीएन न्यूज समक्ष जानकारी साझा की गई है। आइए डालते हैं एक नजर।
आज जो है राष्ट्रवादी के नेता जो है प्रशांत पवार, इन्होंने सीबीआई को कोल वॉशरी के खिलाफ जो है एक निवेदन ज्ञापन सौंपा है। क्या पूरा मामला है? आज आपने ज्ञापन सौंपा है, क्या कहा गया है?
आज हम राष्ट्रवादी कांग्रेस के तरफ से कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस के अध्यक्ष शहर अध्यक्ष दुनेश्वर भाऊ पेठे, माजी नगरसेवक राजेश माटे, महासचिव राज्य के अविनाश गोतमारे जी, विजय कुमार शिंदे जी, सोरते जी, मिलिंद महादेवकर, रविंद्र इटकेलवार, ये सुनील लांजेवार, अविनाश शेरेकर, ये सबके नेतृत्व में सीबीआई को एक हम निवेदन दिए कि जो कोल वाशरी का देवेंद्र फडणवीस के कार्यकाल में जो ऑर्डर दिया था, उसका जो पंद्रह परसेंट जो रिजेक्ट है वो रिजेक्ट ओपन मार्केट में महाजनको के अधिकारी और खनिकर्म महामंडल के अधिकारी वो बेच रहे, उसकी उच्च स्तरीय इंक्वायरी होना चाहिए। उसके लिए हमने सीबीआई को ये विज्ञापन सौंपा है, जिसमें सीबीआई के एसपी साहब ने बोला है कि जो सेंट्रल का नुकसान होता है उसमें हम हाथ डालेंगे। तो उसमें हमने उनको बताया कि कोल वॉशरी के लोग, महाजनको के लोग मिलके सेंट्रल गवर्नमेंट का जो लॉस कर रहे हैं वो है लॉस ऑफ माइनिंग रॉयल्टी, वो 238 करोड़ रुपए साल का है। उसके बाद में उनका जो जीएसटी का है वो नौ सौ बावन करोड़ रुपया है। तो इसमें उन्होंने बोला कि हम इसमें डायरेक्ट एंटरटेन करेंगे और जो 15 परसेंट का कोल जो वो मार्केट में बेच रहे, जो 5000 करोड़ का जो घोटाला है, उसमें हम लोग कैसा कर सकते, कैसा हाथ डाल सकते वो देखेंगे। अगर वो राज्य के अंडर आता है तो हम राज्य के जो भी कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है उनके तरफ वो सौंपेंगे। लेकिन उन्होंने बताया है कि कोल ये सेंट्रल गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, उसमें कैसा इसका मिसयूज हो रहा है, इसके बारे में वो इंक्वायरी करने का उन्होंने आश्वासन दिया है और बोला है कि जल्दी से जल्दी हम उसकी इंक्वायरी करेंगे, क्योंकि ईडी और सीबीआई ये क्या हो गया है, ये काहे की भी इंक्वायरी करते तो इसकी ये बहुत बड़ा प्रकरण है, तो शायद इसकी इंक्वायरी वो करेंगे ऐसा हमें उन्होंने आश्वासन दिया। दुनेश्वर भाऊ ने पूछा कि हम इसको फॉलोअप कर सकते क्या, तो उन्होंने बोला कि हाँ आप फॉलोअप कर सकते हैं, तो हम फिर से फॉलोअप करेंगे और एक दो दिन में। और जो दूसरा इन्होंने 300 करोड़ का जो बिना टेंडर का ऑर्डर दिया है वो भी अभी निकालेंगे। और मेन आने वाले असेंबली में जो महाजेनको के अधिकारियों ने जो संजय खंडारे जो ये है मैनेजिंग डायरेक्टर, उनके ऊपर इंक्वायरी बैठाने के लिए एंटी करप्शन के पास भी हम अपील करेंगे, उनके खिलाफ गुना दाखिल करने की मांग करेंगे।
तो कोल वॉशरी द्वारा जो है कोल सेंट्रल गवर्नमेंट को जिस तरह से जो घाटा हो रहा है उसके खिलाफ जो है आज यहाँ पे जो है सीबीआई में ज्ञापन दिया गया है और मांग की गई है कि इसमें जो है जांच की जाए और उन्हें सकारात्मक उत्तर भी दिया गया है। अब देखना होगा कि इस मामले में आगे क्या मोड़ आता है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.
Music Studio.